अब देखिए, अब हम लोग आगे हम लोग डिस्कस करेंगे ब्लड से रिलेटेड पॉइंट्स के बारे में, क्योंकि टिश्यू भी क्या है, सॉरी ब्लड भी क्या है, एक प्रकार का संयोजी ऊतक है, कनेक्टिव टिश्यू है, ठीक है, taral sanyoji utak जिसको बोलते हैं। प्रश्न है रक्त किस प्रकार का ऊतक है? तो मैंने भी बताया रक्त क्या है, taral sanyoji utak है। यह भी क्या करता है, हमारे शरीर के सभी भागों में सर्कुलेट होकर के डिफरेंट टाइप के ऑर्गन को एक साथ कनेक्ट करने का काम करता है, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, taral sanyoji utak भी कहते हैं। अगला प्रश्न है रक्त कितने प्रकार के होते हैं? तो देखिए यहाँ पर कंफ्यूज कंफ्यूजन आता है कब, जब लिख देगा रक्त कितने प्रकार के होते हैं और इसी में एक और क्वेश्चन पूछ देगा रक्त कणिका कितने प्रकार के होते हैं, तो दोनों अलग अलग क्वेश्चंस बन जाते हैं। जब पूछता है रक्त कितने प्रकार के होते हैं तो याद रखिएगा इसका आंसर होगा दो। रक्त दो प्रकार के, एक प्लाज्मा और एक रक्त कणिका, ब्लड सेल्स, जिसको रुधिराणु भी कहते हैं, ठीक है। और जब ये पूछ लेगा कि रुधिराणु कितने प्रकार के होते हैं या रक्त कितने प्रकार के होते हैं, तब उसका आंसर हो जाएगा तीन। इसमें पूछा है रक्त कितने प्रकार के होते हैं, आंसर होगा दो। नेक्स्ट है आयतन के हिसाब से प्लाज्मा संपूर्ण रक्त का कितना प्रतिशत भाग होता है? तो याद रखिएगा आयतन के हिसाब से जो प्लाज्मा होता है वो संपूर्ण रक्त का कितना भाग होता है, पचपन प्रतिशत भाग होता है, ठीक है, पचपन प्रतिशत प्लाज्मा होता है। देखिए कहीं कहीं आपको सिक्सटी परसेंटेज में मिलेंगे, लेकिन एन सी ई आर टी में आपको पचपन प्रतिशत दिया हुआ है, तो आप इसको याद रखेंगे, ठीक है। अगर मान लेते हैं ऑप्शन में पचपन ना दे करके साठ रहे तो आप साठ को टेक आउट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगला है रक्त के ठोस भाग कौन है, रक्त का जो ठोस भाग होता है उसे क्या कहा जाता है? तो देखिए मैंने बताया रक्त दो प्रकार के, एक तो प्लाज्मा और एक ब्लड सेल। प्लाज्मा जो होता है वो लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है और इसमें 90% वाटर होते हैं। कितना? 90% इसमें वाटर होता है, 7% प्रोटीन्स होते हैं और उसके बाद डिफरेंट टाइप के मिनरल्स होते हैं उसमें, ठीक है। लेकिन अगर हम सॉलिड पार्ट की बात करें तो सॉलिड मीन्स मॉलिक्यूल्स रूप में होते हैं आपका ये, तो कौन होता है, ये आपका ब्लड सेल होते हैं, रक्त कणिका होता है। तो रक्त का ठोस भाग कौन हो जाएगा, रक्त कणिका। जैसे हम लोग rbc wbc platelets कहते हैं ना, ये रक्त का ठोस भाग है। अगला है शरीर में प्रतिरक्षा प्रणाली को कौन विकसित करता है? तो देखिए इम्यूनिटी सिस्टम को डेवलप करने का काम करता है wbc. चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, मानव शरीर का सैनिक किसे कहा जाता है? तो मैंने अभी जस्ट बताया था मानव सैनिक का, मानव शरीर का जो सैनिक होता है वो किसे कहा जाता है, wbc को कहा जाता है। नेक्स्ट है रोगों से लड़ने में कौन मदद करता है? तो मैंने अभी जस्ट बताया था इम्यून सिस्टम को डेवलप करता है लिम्फोसाइट। चूँकि यह इम्यून सिस्टम को डेवलप करता है इसलिए यह डिजीज से भी हमें क्या करता है, प्रोटेक्ट करने का काम करता है, रोगों से भी लड़ने का काम करता है। तो लिम्फोसाइट यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट है, रक्त में कौन सा धातु पाया जाता है? तो रक्त में लोहा पाया जाता है और मैग्नीशियम किसमें? हरित लवक में पाया जाता है। तो ए इसका करेक्ट आंसर होगा। rbc का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो rbc का वैज्ञानिक नाम क्या हो जाएगा? एरिथ्रोसाइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। ल्यूकोसाइट किसका? wbc का। थ्रोम्बोसाइट किसका? platelets का, यानी रक्त पट्टिकाणु का। नेक्स्ट है, rbc तथा wbc का अनुपात क्या होता है? हमारे शरीर में rbc और wbc का रेशियो कितना होता है? तो चूंकि ये दोनों मॉलिक्यूल्स हैं, rbc भी मॉलिक्यूल्स हैं, सॉलिड पार्ट है ब्लड का, wbc भी मॉलिक्यूल्स हैं, तो जहां हमारे शरीर में rbc के 600 मॉलिक्यूल्स होते हैं, वहां wbc के कितने? मात्र एक मॉलिक्यूल्स होते हैं। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं rbc और wbc का रेशियो क्या हो जाएगा, six hundred is to one, यानी कि छः सौ अनुपात एक। और यदि इसी को उलट करके क्वेश्चन पूछ दे कि wbc तथा rbc का रेशियो, तो आप भी इसी तरीके से उसको उल्टा कर दीजिएगा। अगला प्रश्न है, रक्त समूह का खोज उन्नीस सौ ईस्वी में किसने किया था? तो जो ब्लड ग्रुप्स होते हैं वो जनरली चार प्रकार के होते हैं, और इन ब्लड ग्रुप्स का जो डिस्कवरर है वो कौन है? तो कार्ल लैंडस्टीनर है। कब किया था? उन्नीस सौ ईस्वी में किया था। ब्लड ग्रुप कितने प्रकार के? चार प्रकार के। कौन कौन से? ए, बी, ए बी और ओ। ये चार प्रकार के ब्लड ग्रुप्स होते हैं जिनका खोज उन्नीस सौ ईस्वी में कार्ल लैंडस्टीनर ने किया था। नेक्स्ट है, रक्त परिवहन का खोज किसने किया था, यानी कि ब्लड सर्कुलेशन का खोज किसने किया? तो ब्लड सर्कुलेशन का खोज किया था विलियम हार्वे ने। अगला है, मनुष्य में कितने प्रकार के ब्लड ग्रुप्स पाए जाते हैं? तो मैंने जस्ट बताया चार प्रकार के ब्लड ग्रुप्स पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन कौन से होते हैं? पहला ए, दूसरा बी, तीसरा ए बी, चौथा ओ। रक्त में कितने प्रकार के एंटीजन पाए जाते हैं? तो याद रखिएगा रक्त में दो प्रकार के एंटीजन पाए जाते हैं, एक एंटीजन ए और दूसरा एंटीजन बी। नेक्स्ट है, सर्वदाता रक्त समूह कौन होता है? तो देखिए यूनिवर्सल डोनर, यानी कि वैसा ब्लड ग्रुप जो किसी को भी दिया जा सकता है, तो उस वो कौन सा है? तो वो हो जाएगा ओ। ओ ब्लड ग्रुप जो है वह किसी को भी दिया जा सकता है, ठीक है, इसीलिए ओ ब्लड ग्रुप को क्या कहा जाता है? यूनिवर्सल डोनर, यानी कि सर्वदाता कहा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा है, यानी कि यूनिवर्सल रिसेप्टर ब्लड ग्रुप कौन सा है? तो याद रखिएगा यूनिवर्सल रिसेप्टर ब्लड ग्रुप की अगर बात करेगा तो ए बी हो जाएगा, यानी इसका आंसर हो जाएगा option number C. A B blood group जो है वह क्या है, किसी भी प्रकार के ब्लड ग्रुप को ले सकता है। इसको ए बी या फिर ए बी या ओ किसी प्रकार के ब्लड ग्रुप को दिया जा सकता है जिसका blood group A B positive A B है, ठीक है।
नेक्स्ट है, शरीर के अंदर किसकी उपस्थिति में रक्त नहीं जमता? तो मैंने जस्ट बताया था, हेपेरिन जो होता है उसके वजह से क्या होता है, शरीर में रक्त नहीं जमता है, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और रक्त किसके कारण जमता है? तो रक्त पट्टिकाणु या फिर फाइब्रिनोजन भी रक्त को जमाने में मदद करता है। अगला है, रक्त की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो रक्त की कमी से होती है एनीमिया, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट होगा।